हेलो फ्रेंड्स, वेलकम हैं आपका ओम सुचर चैनल में, आज मैं आपको बताऊंगी के पंजाबी स्टाइल आलू प्राथा कैसे बनाते हैं, यह जो प्राथा हम बनाएंगे यह प्यॉर देसी स्टाइल से बनाएंगे, ट्रेडिशनली कैसे बनाया जाता है, तो उसके लिए मैं यह जो प्राथा है चार लोगों के लिए बना रही हूं, तो मैंने यहाँ पर दस मीडियम साइज के आलू लिए, आलू बॉयल करके लेने हैं, फिर आपको चाहिए एक बड़ा प्याज, इसको आप चॉप कर लेंगे, एक हरी मिर्च, इसको भी आप चॉप कर लीजे ब अजवायन, यानि की करम सीड्स, यह क्वाटर टीस्पून है, नमक स्वादनुसार, तो चलिए अब हम अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं, उसके लिए सबसे पहले आप एक ऐसी बड़ी थाल ले लीजे, उसमें अपने बॉयल पोटेटोस को डाल लीजे, अब हम इन पोटेटोस को मैश करेंगे, और किसी मैशर से नहीं करना है, क्योंकि जितना आलू मोटा रहेगा, उतना ही प्रांथे में ज्यादा टेस्ट आएगा, तो इसको इस तहां से मैश करेंगे, यह देखिए, इस तहां से, आलू हमारे मैश हो गए है, अब हम अपना मेटीर दालेंगे, प्याज, अद्रक, अराधनिया, हरी मिर्च, अजवायन, अजवायन डालने से पहले आप ऐसे अपने पाम में लेके इसको थोड़ा सा क्रश कर लीजिए, इस तरहां से डालें, अमचूर पाउडर, और नमक साधनुसार, अब हम इस सारे मसाले को जो है, अपने आलूओं में मिक्स कर देंगे, अगर आपके पास है, तो आप अनारदाना पाउडर यूजिये, बहुत अच्छा तेस्टाएगा, यह आटा हमने ले लिया है, अब हम इसको बेड़ लेंगे, यह दिखे, इतना बेल देना है, उसके बाद हम इसमें थोड़ा देसी घी लगाएंगी, देसी घी लगाने के बाद आप स्टफिंग दीजिए और इस तहां से इसमें रखे, अब इसको हम कवर करेंगी, इस तहां से इसको खुली-खुली, चारो साइड से आपको कवर कर लेन यह दिखे, यह बॉल जैसा बन गया है, अब इस तरहां से इसको बंद कर देंगे, बंद करके, यह हमारा एक्स्टर आटा आ गया है, इस आटे को हम इस तहां से निकाल देंगे, अब हम इसको सुखा आटा लगाएंगे, यह दिखे, अब इसको अपनी फिंगर से स्टफिं को आटे में चारो तरफ आप स्प्रेड कर दिजिए यहां पर फिर से फ़ड़ा सुखा अटा लगाएंगे और उसको जाड लेंगे अब हलके हाथ से इसको हम बेलेंगे बिल्कुल हलके हाथ से प्राउठी बेलनी है नहीं तो तूट सकती है थोड़ा सा दिधी घी आप तबह पे लगाएं और अपनी प्राउठी को फिर डाले फ्लेम जो है वो मेडियम रखिए और प्राउठी को सिखने दिए कुछ सेकंड्स के बाल अब हम प्राउठी पेलट लेंगे अब दूसरी साइड से भी हम प्राउंटी को अच्छे से से शेखेंगे प्राउंटी हमारी अच्छे से से शेखने ही चाहिए घी हम उसके बाद ही लगाएंगे प्राउंटी को आप पलट पलट के दोनों साइड से से शेखते रहें यह जो कच्चा कच्चा है न प्राठा हमारा यहां से यह सब हम अच्छे से सेकेंगे तर पर अगर आपको लग रहा है कि फ्रेम आपका जो है वो हाई है आप उसको कम कर लीजिए अपने एकोर्डिंग और प्रॉंटी को चारो साइट से अच्छे से से अब यहां पर हम अपना गी लगाएंगे और अब गी में अपनी प्रांटी को अच्छे से शिखेंगे यह देखें व्रेंट्स प्यॉर पंजबी श्टाइल आलु प्राथा हमारा बनके रटी है अब हम इसको सारू करेंगे मखन के साथ। आप भी ये प्योर पंजाबी स्टाइल प्राथा भिनाने की जो रेसिपी है, इसको ट्राइ कीजिए और अपने एक्स्पीरियेंसेज मेरे साथ शेर कीजिए, मुझे भी बताइए आपको ये प्राथा कैसा लगा, थैंक यू आपका टाइम देने के लिए, मेरी वीडियो को कीजिए, शेर कीजिए और चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए, थैंक यू फ्रेंग्स